नमस्कार दोस्तों, Study With Monk में आपका स्वागत है। 23 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार को प्रयागराज में लोकसेवा आयोग के सामने सारे अभ्यर्थियों को एकत्रित होना है और 11 बजे सबको आना है वहाँ पे और ये एक प्रदर्शन किया जाएगा और वहाँ पे अपनी शक्ति प्रदर्शन के साथ साथ अपनी मांग को रखी जाएगी, क्योंकि जो RO/ARO का पेपर हुआ था वो लीक हुआ था, ये सबको पता है। और आप कितना भी कर लीजिए, हो सकता है आप किस, किसी का लगता हो कि मेरा पेपर ठीक गया था, भैया कितना भी ठीक गया था, जिसको पेपर मिल गया था वो तो हंड्रेड में हंड्रेड करेगा, समझ रहे हैं कि नहीं? तो सब लोगों को जुटना है, आपकी मेहनत जाया न जाए। आदमी पूरे साल मेहनत करता है और पता चला कि कोई पे पैसा दे के पेपर खरीद लेता है, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। सभी लोग जुटिए ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में। जब संख्या बल रहेगा, ज़्यादा लोगों को देखेगा आयोग। अगर मान लीजिए सौ दो सौ लोग जुटते हैं तो फिर वो आयोग वो सीरियसली नहीं लेता इस चीज़ को, चलो ठीक है लीपा पोती हो जाएगी। तो सब लोगों जो भी इलाहाबाद में रहते हैं ख़ास तौर पे टाइम निकाल के ग्यारह बजे आयोग के गेट पे पहुंचिए और वहाँ पे फिर अपनी मांग रखी जाएगी। पेपर को कैंसिल होना ही होना है। अगर पेपर कैंसिल नहीं होता है तो समझ लीजिए कि बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है अभ्यर्थियों के साथ। और जो प्रयागराज में जितने लोग भी रह रहे हैं, सबसे मेरा यही अपील है कि सभी लोग प्लीज़ वहाँ प्रस्तुत हों आयोग के गेट के सामने, और वहाँ पे जो कौशल सिंह हैं और भी लोग हैं वो अंदर जाएंगे, बात करेंगे, जैसा भी होगा। और पीछे नहीं हटना है जब तक पेपर कैंसिल नहीं होता है। जो ट्विटर पे अभियान चल रहा है उसमें भी पार्टिसिपेट कीजिए और लगे रहिए, जैसा भी अपडेट होगा आपको दिया जाएगा इसी चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लगे रहना है और आयोग को कैंसिल तो करना ही करना पड़ेगा, ठीक है? तो हिम्मत नहीं हारना है। Thank you दोस्तों, thank you so much.